हेलो एवरिवन मैं हूँ अक्षिता गुपता आपका स्वागत है मेरे चैनल फूडी मूडी में आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि मिट्टी के बरतन में खाना कैसे पकाया जाता है पहली बार जब आप मिट्टी का बरतन इस्तिमाल करते हैं तो आपको कीन चीज़ों की ध्यान रखने की ज़रूत होती है बरतनों को कैसे साफ किया जाता है और इसके कुछ ऐसे गुण जिसे सुनकर आप मिट्टी के बरतन में ही खाना पकाएंगे ये मिट्टी के कुछ बरतन है दवा, हांडी, इसके साथ लिट भी है, सर्विंग प्लेट और ये गलास ये सारे बरतन क्राफ्ट्समेन इंडिया ओनलाइन के हैं इनकी खासित ये है कि ये डीब बंड है, जो कि एक ट्रेडिशनल तरीका है, इस तरीके में बरतन बनाते समय दो बार जलाया जाता है जिस वज़े से इन बरतनों की सहन शिल्दा बढ़ती है, और अगर आप तेज आज पे खाना पका रहे हैं, तो भी ये बरतन चिटकते नहीं है पहली बार जब आप मिट्टी का बरतन इस्तमाल करते हैं, उससे पहले इसे सीजन करना पड़ता है, जिससे इसके शेहन शिल्दा बढ़ती है, तरारे नहीं पड़ते और खाने में मिट्टी का स्वादाने का जो डर रहता है, वो भी खतम हो जाता है सबसे पहले हम मिट्टी के बर्तनों को 3-4 घंटे या रात भर के लिए पानी में डुगो कर रखेंगे देखे बर्तन किस तरह से पानी सोखना शुरू कर दिये हैं 3-4 घंटे हो गए हैं अब हम बर्तनों को अच्छे से साफ कर लेंगे इस समय बर्तनों को 2-3 समय ध्यान से हंडल करें क्योंकि इसके उपर स्टार्च की कोटिंग है और पानी अबज़ोर करने के बाद ये थोड़े चिकने हो गए हैं मैंने हांडी को पूरी तरह से भर दिया है अब लो फ्लेम पेस में उबाला जाने दे पानी में उबाला गया है बर्तन को थोड़ा थंडा हो जाने दे उसके बाद सारा पानी स्ट्रेंड कर दे सेम प्रोसेस अब तवा के लिए भी कर ले प्लेटो ग्लास को हम इन में से कुछ भी का निक ज़ूरत नहीं है क्योंकि हम वो सिफ सर्विंग के लिए यूज करने व अगली बार जब हम खाना बनाएं तो वो तखानी का तेल ना सोखे सेम प्रोसेस आप तवा के लिए भी कर सकते हैं या शुरू के कुछ दिन उसमें पापट छान ले जितना तेल अबज़र्व होना है हो जाएगा देखिए हांडी ने तेल को पूरी तरह से सोख लिया है शुरुवात के कुछ दिन जब आप मिट्टी के बरतन में खाना बनाएंगे तो लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखे कभी भी मिट्टी के बरतनों को जादा गरम करके उसमें कोई थंडी चीज या थंडा पानी ना डाले परना उसमें क्राक पड़ सकते हैं आज इस वीडियो में हम मिट्टी के तवा में क्या-क्या रेसिपीस बना सकते हैं ये देखेंगे और मेरे अगले वीडियो में मैं मिट्टी के हांडी में बिर्यानी बनाना सिखाऊंगी तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियो उसके नोटिफिकेशन मिलते रहें ये मिट्टी का तवा थोड़ा से गहरा है तो इसमें अच्छे से तेल डाले और असानी से पापड तरले पकोड़े तरले चिप्स फ्राइ कर ले इसमें आप फिश फ्राइ भी बना सकते हैं पनीर फ्राइ बना ले पराठे बनाने के लिए सबसे पहले आप पैन में थोड़ा सा तेल डाले उसके बाद पराठा डाले इससे पराठा नीचे जिपकेगा भी नहीं और बहुत ही करारा सेकेगा आप इसमें साधा पराठा बन मिलाले या पनीर पराथा कोभी पराथा इसमें भmay असानी से और बहुत ही टेस्टी बन जाते हैं पर आपस तरह को रोटी। बनाने के लिए इस्तेमाल करें रोटियां भी बहुत असानी से बन जाती है शुरुवात के कुछ दिन आप इस तवा में कुछ देल वाली चीज बना ले उसके बाद जब आप रोटियां बनाना शुरू करेंगे तो रोटियां बिल्कुल भी चिपकेंगी नहीं आप इसमें अपना गर्मा गरम सुबा का नाश्टा याने ओमलेट भी बहुत यसानी से बना सकते हैं इस तवा में आप ब्रेड सेख लें टोसा बना लें उत्तपा बना लें सारी चीज़ें बहुत यच्छी बनती है मिट्टी के बर्तनों को कैसे साफ किया जाता है ये भी जानना जरूरी है अगर बर्तन में कोई खाना चिपका है तो कुछ देर के लिए से पानी डाल के रख दे फिर इसे सिफ आप नीबू से रगड करके धोले आप इसमें बहुत ही थोड़ा सा वाशिंग लिक्विड डाल करके भी धो सकते हैं एक सॉफ्ट स्क्रॉप से और अगर आपने इसमें सिफ रोटी बनाई है और यह जादा गंदा नहीं है तो सिफ पानी और नीबू से ही धोले क्योंकि मिट्टी के बर्तन में पोर्स होते हैं कभी भी आप इसमें वाशिंग लिक्विड डाल करके रहने ना दे इसे तुरंथ ही धोल लें अच्छे से बर्तनों को अच्छे से सुखा लें उसके बाद मिट्टी के बर्तनों को अपने स्टील बर्तनों से अलग ही रखें ताकि आपके मिट्टी के बर्तनों में किसी भी तरीके का स्क्रैच आने का डर ना रहें मिट्टी के तवा को आप अपने हिसाब से एक्सप्लोर करें उसमें अलग-अलग रेसिपीस बनाएं मिट्टी के बर्तन में बनने वाला खाना बहुत ही सदा टेस्टी होता है खाने के पोशक तवा भी बरकरार रहते हैं अपने शरीर को उपयोगी होने वाले कैलशियम, सर्फर, फॉस्फरस, मैंगनीजियम और ऐसे बहुत सारे कंपॉंड भी मिलते हैं तो अगर आप भी मेरी तरह अपने स्टील बर्तनों को मिट्टी के बर्तन से रिप्लेस काना चाते हैं या ओकेशनल कुकिंग के लिए खरीतना चाते हैं तो क्राफ्ट्समेन इंडिया ओनलाइन से ओर्डर कर सकते हैं आपको एमेजॉन के लिंक भी मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बाक्स में सारी डिटेल्स मिल जाएगे आप बाकी मिट्टी के बर्तन भी जेक कर सकते हैं जैसे हांडी, कड़ाई, डिनर सेट, फ्लाटर ये वीडियो आपके लिए ज़रूर हेलफुल और इंटरस्टिंग रहा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रू करेगा अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करेगा थैंक ये फॉर वाचिंग, बाई बाई